हेलो दोस्तों वेलकम टू माय चैनल विनाय कुकिंग एंड क्राफ्ट बिलकुल शादी टाइप यानी शादी पार्टी में हम जब जाते हैं और हमें ये हलवा मिलता है सेम उसी तरीके का हमने इस हलवे को तैयार किया है तो आप तो समझी गए होगे कि हम किस हलवे की बात कर हैं आज हम बात कर रहे हैं मूंग दाल हलवे की जो बहुत ही टेस्टी होता है और इसे हम बिलकुल जिस तरीके से शादी में तयार करते हैं उसी तरीके का हलवाईयो टाइप तयार करेंगे आप देख सकते हैं ये बहुत ही यमी यमी दिख रहे हैं तो इनका टेक्शर कलर स शुरू करते हैं साधियों वाला दानेदार और बहुत ही टेश्टी मूंग डाल का हलवा बनाना तो इस हलवे को बनाने के लिए हमने जो भी सामान लिये हैं उनके लिष्ट आपको दिखा देते हैं तो सबसे पहले हमने यहां पे लिया है मूंग डाल तो मिजर्मेंट के लिए आप कोई भी बाउल या कप जो भी अविलेबल हो घर में उसे ले सकते हैं तो मैंने इस तरीके से एक बाउल ले लिया है और इसे मैंने एक कटोरी ले लिया है मूंग का डाल यह वजन में 250 ग्राम है और सेम साइज के कटोरी से हमने यहां पे एक कटोरी ले लिया है शक्कर और एक बड़े से कप से हमने लिया है एक कप देसी घी एक कप पानी 500 ml यानि की आदा लीटर दूद और यह हैं हमारे ड्राइफ रूट्स तो आप अपने पसंद के ड्राइफ रूट्स ले सकते हैं चार छोटी इलाइची और इसके अलामा वन टेबल स्पून बेसन और वन टेबल स्पून सूजी इससे हमारा जो हलवा है बहुत जादा टेश्टी और द नहीं दालकर नियुद्स दाल को इसी टोड़ा थीटिते से मसल के नी तो निकाल दिया यह तो इहां पर कड़ाई गरम हो गई है इसमें हम दाल को डालेंगे और लो मीडियम फ्लेम पे चलाते हुए हम इने थोड़ी देर तक भूनेंगे अब इस दाल का कलर हलका चेंज होने लगा है इसे हम थोड़ी देर और रोष्ट करेंगे तो यह हमारी दाल भून चुकी है इसका कलर हलका हलका चेंज हो गया है ब्राउन हो चुका है तो अब हम इसे थोड़ा सा ठंडा करेंगे और इनका एक दरदरा सा पाउडर तयार करेंगे और हम यहाँ पे दो चम्मज घी में अपने ड्राई फ्रूट को हलका सा फ्राई कर लेंगे इस तरीके से और अब हम कडाई में और घी डालेंगे और इस घी में हम अपना दरदरा पीसा हुआ मूंग डालेंगे और इन्हें लगातार चलाते हुए हम फ्राई करेंगे बिल्कुल लो फ्लेम पे और यहीं पे हम एक चम्मज जो हमने बेसन लिया था और एक चम्मज सूजी इडे भी आड़ कर देंगे और सबको एक साथ मिक्स करते हुए हम फ्राई करेंगे गी हम इसमें और डालेंगे बूंग डाल के हलवे में घी काफी लगता है जिससे यह हमारा जो हलवा बनता है यह बहुत ही दानेदार और बहुत ज़्यादा टेश्टी बनता है तो अब इस तरीके से हम इने लो फ्ले काफी अच्छा हो चुका है और इनमें से खुश्बू भी बहुत ही अच्छी अच्छी आ रही है तो अब हम यहाँ पे अपना दूद एड करेंगे और यह देखिए काफी ड्राई होने लगे हैं यह दूद डालने के बाद हमने इने लो फ्लेम पे पकाना शुरू किया है तो यहाँ पर मैंने डाल दिया है शक्कर, और शक्कर को हम हमें मिक्स करेंगे आप इसमें कलर देने के लिए केसल या फिर ओरेंज फूट कालर यह या येलोफूट कलर सकते हैं तो मैंने यह थोड़ासा ओरेंज फूट कलर डाला है। रिने अच्छा से गीस करेंगे और यहाँ पर मैं 1 टेबल स्पून घी फिर से एड़ कर रही हूँ और इन्हें अच्छे से चला के मिक्स करेंगे और यह देखिए बहुत ही अच्छा सा लुक आ रहा है हमारे हलवे का इन्हें हम थोड़ी देर के लिए और पकाएंगे ताकि यह थोड़े और सूख जाएं और अब हम अपने हलवे में एड़ कर रहे हैं इलाइची पाउडर तो हमने जो चार इलाइची ली थी उन्हें अच्छे से कूट लिया है और इसे भी हलवे में मिक्स कर देते हैं तो ये लीजे हमारा हल्वा बिल्कुल तयार हो चुका है और अब मैं इसमें टाल दूँगी थोड़े ड्राइ फ्रूट्स और इन्हें भी इसमें मिक्स कर लेते हैं और गैस को हम बंद कर देंगे तो ये लीजे हमारा बिल्कुल शादियों टाइप दानेदार और बहुत ही टेस्टी टेस्टी मुंग दाल हल्वा बिल्कुल रड़ी हो चुका है बहुत ही सुंदर कलर आया है और हल्वा दिखने में काफी टेस्टी लग रहा है खाने में भी ये बहुत ही ज्यादा टेस्ट तो चलिए आशा करती हूँ कि आज का ये वीदियो आपको पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया होगा तो लाइक जरूर कर दीजेगा और अगर अब तक हमारे चैनल को आपने शब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्ले से जल्ली सब्सक्राइब कर दीजे साथ ही साथ बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजेगा और हमारे आने वाले नोटिफिकेशन आपको आसानी से मिलते रहें इसके लिए विनाय कुकिंग एंड क्राफ्ट को सब्सक्राइब करना बहुत ही जरूरी है दोस्तों तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो के साथ तब तक के लिए बाई बाई